हाँ जी साहब, कैसे हैं सभी? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल maths with Ravilogy में। दोस्तों, prshnavli 5.1 कक्षा 7 की रेखा और कोण। पहला सवाल कर रहे हैं कि प्रत्येक का पूर्ण पूरक कोण ज्ञात कीजिए। मैंने आपको बताया था कि पूरक कोण क्या होता है। पूरक कोण का मतलब होता है कि अगर दो कोणों का योग अगर 90 डिग्री आता है, 90 डिग्री आता है, अगर दो कोणों को जोड़ने पर 90 डिग्री बन जाता है तो इसका मतलब वो पूरक कोण है, ठीक है। और अगर दो कोणों को जोड़ने पर 180 बन जाता है तो वो है संपूरक। ध्यान रखना, ये दोनों चीज़ें बहुत काम आने वाली हैं। तो पूरक कोण निकालते हैं सबसे पहले वाले सवाल में। अब देखना है आपको इसमें 20 डिग्री का पूरक कोण क्या होगा। तो मैंने बताया आपको कि दो कोणों का योग अगर 90 डिग्री हो तो क्या होंगे, पूरक कोण होंगे। इसका पूरक कोण निकालना है तो कैसे करेंगे। पहला आपने को दे रखा 20 डिग्री, तो क्या करेंगे, अपने को पता है कि पूरक कोणों का योग कितना होता है, 90 डिग्री होता है। तो 90 माइनस 20 तो कितना आता है, 70 डिग्री। तो इसका पूरक कोण क्या क्या, 70 डिग्री। इसका निकालते हैं, ये दे रखा है तिरसठ डिग्री, तो 90 माइनस तिरसठ डिग्री, इसका पूरक कोण क्या होगा, 90 में से तिरसठ निकाल लो, 10 में से 3 ज़्यादा कितना बचता है, 7, और फिर ये 8 में से 6 बचता है, कितना आता है, 27 डिग्री। इसका पूरा कोण ये हो गया। फिर नेक्स्ट निकालते हैं सत्तावन डिग्री का, तो सत्तावन डिग्री कैसे निकालेंगे, 90 माइनस सत्तावन क्या आएगा, 10 में से 7 जाता है कितना बचता है, 3, और फिर 8 में से 5 जाता है कितना बचता है, 3, क्योंकि पाँच और तीन आठ होता है इसलिए 33 डिग्री, ठीक है। ये इसका पूरक कोण हो गया। ये 1 2 3, तीनों के पूरक कोण निकालने हैं आपको, और मैंने पूरक कोण आपको बता दिया है। पूरक कोण का मतलब होता है उन दोनों कोणों का योग 90 डिग्री। अब देख लेना पूरक कोण कैसे होंगे, एक तो 70 डिग्री, एक 20 डिग्री, जोड़ो दोनों को, 70 प्लस 20 कितना होता है, 90 डिग्री। इसको भी जोड़ोगे तो कितना आएगा, तिरसठ प्लस सत्ताईस, ये भी 90 डिग्री आएगा। इसी प्रकार से सत्तावन प्लस थर्टी थ्री, ये कितना आएगा, ये भी 90 डिग्री आएगा, यानी कि ये पूरक कोण है। नेक्स्ट करेंगे सेकंड वाला। दूसरे सवाल में हमसे पूछा गया है कि निम्न के प्रत्येक के ना संपूरक कोण ज्ञात कीजिए। आपको संपूरक कोण मैंने बताया आपको कि इनका योग 180 डिग्री आना चाहिए। अब आपको पता है कि 105 का संपूरक कोण क्या होगा, तो आपको क्या करना है, सीधा सा एक 180 में से 105 को बाकी निकाल लेना है। कितना आएगा, 180 में से 10 में से 5 5, फिर यहाँ 7 में से 0 तो 7 और फिर 0, यानी कि 75 डिग्री, तो 75 डिग्री इसका संपूरक कोण आता है। फिर इसका निकालना है तो क्या करेंगे, 180 में से 87 निकाल लेंगे, 87 निकाल लेंगे, 10 में से 7 जाता है 3, फिर इधर आ, क्या बच जाता है, इधर इधर 7 यानी 17 ही जाता है, 17 में से 8 जाता है, यानी कि लगभग ये आएगा 93 डिग्री। जोड़ के देख लो, 7 और 3 10 की ऊपर हासिल का 1, और 8 2 16 1 17 एक 18, ठीक है, यानी कि 93 डिग्री इसका आता है। आप देख लेना और करके इसको, और 180 में से ये निकाल लेना अपने को 154 डिग्री, तो 10 में से 4 यानी कि 6, फिर 7 में से 5 2 यानी कि 26 डिग्री। तो आपको इसके संपूर्ण कोण मैंने बता दिए हैं, इसका 75, 93 और 26 डिग्री आता है।
तीसरा क्वेश्चन है, उसमें से कहा गया अपने को कि जो ये कोण दे रखे ना, उनके पूरक और संपूरक कोण को अलग अलग करना है। तो आपको मैंने बताया था कि पूरक मतलब क्या होता है, नब्बे डिग्री, और संपूरक मतलब एक सौ अस्सी डिग्री। आप देख रहे होंगे, पहला देखेंगे तो आपको पता चल रहा है कि एक तो पैंसठ एक एक सौ पंद्रह है, तो जाहिर है इसका योग नाइन्टी डिग्री से तो ऊपर आएगा। तो पहला वाला क्या होगा, संपूरक। दूसरा देखेंगे तिरसठ और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो नाइन्टी डिग्री आएगा, इसका मतलब ये पूरक कोण है। फिर ये तीसरा वाला एक सौ बारह और एक सौ अड़सठ, आपको पता कि यार एक कोण एक सौ बारह आ गया, मतलब ये पूरक तो नहीं हो सकता, ये संपूरक ही होगा। तो ये एक सौ बारह में से अड़सठ जोड़ोगे कितना आएगा, एक सौ अस्सी डिग्री आएगा, तो ये हो गया संपूरक। फिर ये देखेंगे एक सौ अस्सी और एक सौ तीस और एक सौ एक सौ तीस और पचास, आपको पता है एक सौ अस्सी डिग्री आता है, मतलब ये भी संपूरक कोण है। फिर ये पैंतालीस पचास यानी कि नाइन्टी डिग्री होगा, दोनों को जोड़ो पैंतालीस और पचास नाइन्टी डिग्री, तो यानी कि ये पूरक कोण होगा। फिर अस्सी और दस यानी कि इनको जोड़ने पर कितना आता है, नब्बे, तो ये होगा पूरक कोण। तो इस प्रकार से संपूरक और पूरक को मैंने आपको बताया। फिर नेक्स्ट देखेंगे आप चौथा सवाल। चौथे सवाल में हमसे कहा गया कि ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जो अपने पूरक के समान हो, और दूसरा पांचवा सवाल है कि ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जो अपने संपूरक के समान हो। तो मैं दोनों आपको बोर्ड पे करा देता हूँ। अब यहाँ आपको पता चल गया होगा कि ऐसा कोण जो पूरक के समान हो, यानी कि दो कोणों का अगर अगर 90 डिग्री आता है तो पूरक होंगे। तो अगर मैं एक कोण को 40 डिग्री मान लेता हूँ तो दूसरा दूसरा क्या होगा, 50 होगा। लेकिन यहाँ क्या कहा गया अपने से, समान होने चाहिए। पूरक के समान कहाँ, एक तो 40 है एक 50 है, तो क्या करेंगे अपन दोनों को समान करेंगे। तो ऐसी कौन सी संख्या है जिनको दोनों को समान संख्या को जोड़ने पर पूरक कोण बन जाएगा। देखो 45 प्लस 45, इन दोनों को जोड़ो कितना आता है, 90 डिग्री। और अपने को क्या चाहिए, दोनों समान चाहिए, यहाँ समान भी है और योग 45 डिग्री यानी कि 90 डिग्री आ रहा है। इसी प्रकार से संपूरक निकालना है। संपूरक आपको पता है कि कौन सा होगा संपूरक, कि एक कोण अगर 90 डिग्री है, दूसरा कोण भी अगर 90 डिग्री है तो उसके अंदर जोड़ने पर 180 यानी कि 180 डिग्री बनता है, तो यह संपूरक कोण होगा। अब आप कोई सी दूसरा कोण लेंगे जैसे 100 और 80, ये भी संपूरक कोण ही है, लेकिन दोनों समान नहीं है। इसमें कहा गया कि समान होने चाहिए और समान केवल एक ही कंडीशन में होते हैं, दोनों कोण समान होने चाहिए इस प्रकार से। ये हो गया सवाल आपका। नेक्स्ट करते हैं सवाल छठा सवाल। इसमें हमसे कहा गया कि दी गई आकृति में कोण एक और कोण दो संपूरक कोण है, यानी कि इन दोनों का योग 180 डिग्री आता है। तो यदि कहा गया कि यदि कोण एक में कमी की जाती है तो कोण दो में क्या परिवर्तन होगा। आपको पता है कि कोण एक में कमी कर रहे हैं तो दूसरे कोण को जाहिर है बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि को, उसको दोनों को 180 डिग्री होना है। तो आपको क्या पता क्या पता चला इन दोनों से कि मतलब, और फिर ये भी कहा गया कि दोनों कोण फिर भी संपूरक रहे, तो यानी कि कोण को बढ़ाना भी है और संपूरक भी रखना है। जैसे मैं इसको मान लूँ ये 120 डिग्री है और ये कितना है, अगर इस 120 माना तो ये कितना होगा, ये लगभग 60 डिग्री, ये 60 डिग्री होगा, तभी तो संपूरक कोण बना। अब इसको मैं 120 से मैं 100 पे लाता हूँ तो इसको बढ़ना पड़ेगा, ये 100 हो गया तो इसको 80 होना पड़ेगा तभी जाके समपूरक कोण बनेंगे। तो इसमें आपको सिंपल सा ये लिखना है कि ना इसमें जिस माप से कोण एक घटेगा उसी माप से कोण दो बढ़ेगा, इसमें ये चीज़ लिखनी है। आप लिख लेंगे, मैं एक बोल एक बार और बोल रहा हूँ कि जिस माप से जिस माप से कोण फर्स्ट को हम कम कर रहे हैं उसी माप से कोण दो को बढ़ाना पड़ेगा, ये आप लिख लेंगे। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं अपन सातवां, क्या एस क्या दो ऐसे कोण संपूरक हो सकते हैं यदि उनमें से दोनों कोण न्यून कोण हो। अब देखिए कि तो पहले वाले में कैसे हो सकते हैं, आप खुद सोचिए कि अगर 90 डिग्री 90 डिग्री का मतलब उससे कम है, 80 80 डिग्री मानो तो आठ दूनी सोलह ही होता है, और अपने को तो 180 चाहिए। तो और इनसे ये ये कह रहे हैं कि न्यून कोण होने चाहिए, तो न्यून कोण होने वाले कोण कभी भी संपूरक नहीं हो सकते। तो पहले वाले में लिख लेता लिख लेना हाँ या नहीं में लिखना है तो आपको लिख लेना नहीं, पहले में क्या होगा नहीं। और अधिक कोण, जी बिल्कुल अधिक कोण भी अगर ये कहा गया है कि समपूरक हो सकते हैं, दोनों अधिक कोण होंगे तो वो भी नहीं होंगे, क्योंकि एक अधिक होना चाहिए और एक कम होना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा। फिर <clears throat> देखते हैं आ, इसमें तीसरा सवाल इसका कि अगर समकोण हो, हाँ समकोण वाले हो सकते हैं, क्योंकि 90 डिग्री 90 डिग्री दोनों को जोड़ोगे तो 180 डिग्री आता है। मैं एक बार बोर्ड पे समझा देता हूँ आपको ये चीज़। देखिए अगर न्यून कोण होगा तो न्यून कोण मतलब 90 डिग्री से कम होना चाहिए, है ना, 90 डिग्री से कम होना चाहिए, 90 डिग्री से कम यानी इससे कम वाली साइड, तो इससे कम तो कम वाले कोण बनेंगे, तो जैसे 80 हो गया या सत्तर हो गया, दोनों को जोड़ो सत्तर सत्तर दोनों कोण, और एक दो सब कोण मतलब दोनों कोण 90 डिग्री से कम होने चाहिए। तो जैसे मैंने ले लिया 80 ले लिया, एक और 80 ले लिया, छोड़ो इनको 160 ही आता है, तो ये संपूरक कोण नहीं हो सकता। इसी प्रकार से अगर अधिक कोण ले, अधिक कोण मतलब क्या होता है कि 90 डिग्री से ज़्यादा, तो एक मैंने 100 ले लिया और एक 120 ले लिया, तो क्या आता है क्या, देखो 100 200 और 220 हो गया ये, तो ये भी नहीं हो सकता। यानी कि दो न्यून कोण भी नहीं होने चाहिए, दोनों कोण और दोनों कोण अधिक कोण भी नहीं होने चाहिए, या एक न्यून कोण एक अधिक कोण, इस प्रकार से हो सकता है। और नेक्स्ट एक पूछा है कि समकोण, तो समकोण मतलब 90 डिग्री, तो दूसरा भी 90 डिग्री करो तो आ जाता है 180 डिग्री। तो केवल तीसरी वाली चीज़ को सेटिस्फाई सेटिस्फाई कर रहा है। इसी प्रकार से हम आठवां देखेंगे। आठवां सवाल हमसे कह रहा है कि एक कोण 45 डिग्री से बड़ा है, क्या इसका पूरा कोण 45 डिग्री से बड़ा है अथवा 45 डिग्री के बराबर है, है ना, या 45 डिग्री से छोटा है। अब एक कोण 45 डिग्री से बड़ा है, एक कोण, ठीक है, तो इसका पूरक कोण निकालना है। तो मैं आपको बता दूं पूरक कोण का मतलब क्या होता है कि उनका योग 90 डिग्री आना चाहिए, 90 डिग्री आना चाहिए। ये हमसे यूँ कहना चाह रहा है कि एक कोण 45 डिग्री से बड़ा है, है ना, इससे बड़ा है, ये बड़ा है, यानी कि 45 डिग्री नहीं है, 45 डिग्री से बड़ा है, तो दूसरा कोण क्या होगा? अरे भाई 45 डिग्री से बड़ा मानेंगे कि 50 मान लो, और अपने को 90 करने, 90 लाने के लिए क्या करना है, 50 में से बाकी निकालो, कितना आता है, 40 डिग्री लाना है। तो यानी कि ये क्या कह रहा है कि 45 डिग्री से बड़ा होगा, 45 डिग्री के बराबर होगा, 45 से छोटा होगा। तो एक चीज़ लिखनी है यहाँ पर, ये होगा 45 डिग्री से छोटा, है ना, 45 डिग्री से छोटा होगा, है ना, या कम होगा, कुछ भी लिख लेना, छोटा अथवा कम होगा, ये चीज़ आपको लिखनी है, यहाँ पे मेंशन करनी है, ठीक है। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल maths with Ravilogy में। दोस्तों prshnavli 5.1 इसको हम सोल्व करेंगे। उसके बचे हुए सवाल है, दसवां सवाल है इसका कि पहचानिए कि कोणों मतलब जो कोणों के कौन से युग्म शीर्षाभिमुख हैं और रेखिक युग्म है, यानी कि जो इस आकृति दे रखी है इसके अंदर आपको बताना है कि कौन से कोण शीर्षाभिमुख हैं और कौन से रेखिक युग्म हैं। मैंने आपको बताया कि शीर्षाभिमुख कोण कैसे बनते हैं, एक्स की आकृति में बनते हैं। जो एक्स की आकृति में आमने सामने वाले कोण, ये वाला ये वाला आमने सामने वाले कोण बराबर होते हैं, यानी कि जो इसका मान होगा वही इसका मान होगा। मैंने बताया था आपको, अगर आपने वीडियो देखी है तो, और अगर आपको नहीं पता कि क्या होते हैं तो आप वीडियो जरूर देखिए, पीछे वाली वीडियो, और आप डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ जाकर देख लेना। अब बात करता हूँ मैं शीर्षाभिमुख कोण की। तो शीर्षाभिमुख कोण कहाँ कहाँ बनेंगे, तो आप देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक्स वाली जो आकृति बनेगी ना वहाँ वहाँ बनेंगे। तो इस प्रकार से बन रहा है ये, तो इसमें जो बने कोण है ना वो बराबर होंगे। तो फिलहाल अगर बात करें तो कोण एक कोण चार के बराबर है, तो यह लिखेंगे कोण एक है ना, ऐसे लिखेंगे, लिख देंगे आप कि कोण एक बराबर होगा कोण चार के, इस प्रकार से आप लिखेंगे शीर्षाभिमुख कोण के सामने। और दूसरा क्या बनेगा, कोण पाँच के बराबर कौन है, कोण तीन और दो। तो आप इस प्रकार से लिखेंगे कि कोण पाँच के बराबर है, है ना, ये दोनों बराबर होंगे शीर्षाभिमुख कोण के, कोण तीन प्लस कोण दो, इस प्रकार से लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर दो कोणों को जोड़ा गया है, ठीक है, ये हो गया। अब नेक्स्ट है रेखिक युग्म कोण। आपको पता है कि रेखिक युग्म कोण कौन कौन से बराबर होंगे, तो उनके बारे में आप लिखेंगे रेखिक युग्म कोण के बारे में। तो कोण एक बराबर होगा कोण पाँच के, ठीक है, कहाँ है एक और पाँच, रेखिक युग्म होता है एक ही रेखा पर बनने वाले, है ना, और उनका योग संपूरक होना चाहिए, यानी कि वो दोनों जोड़ने पर डेढ़ एक सौ अस्सी डिग्री बन जाना चाहिए। जैसे रेखिक युग्म कोणों का सीधा सा फंडा है, यानी कि अगर जोड़ो तो 180 डिग्री बन जाना चाहिए, तो रेखिक युग्म होंगे। तो एक ही रेखा पर बनेंगे तो कोण एक कोण पाँच के बराबर होगा, तो कोण एक कोण पाँच के बराबर होगा। पहला तो ये लिख लेंगे, ठीक है, पहला ये हो गया। और दूसरा क्या लिखेंगे, दूसरा मैं लिखा देता हूँ आपको। दूसरा होगा कोण चार कोण पाँच के बराबर होगा, ये इस प्रकार से है ना, इस प्रकार से कोण चार कोण पाँच के बराबर होगा, तो कोण चार बराबर होगा कोण पाँच के, ठीक है, पाँच है यहाँ पर, पाँच के बराबर होगा, ठीक है, ये दूसरा वाला है, दूसरा वाला, ये दोनों ही बराबर होंगे, बाकी नहीं होंगे। बाकी आप सोच रहे होंगे कि रेखिक युग्म और बना लूँ, लेकिन और नहीं बनेंगे, क्योंकि एक तो ये वाली लाइन बन रही है, एक ये वाली बराबर है। इसके अलावा यहाँ होती अगर तो ये पाँच और दो ये बराबर होते, लेकिन यहाँ नहीं है, इसलिए ये नहीं है।
ठीक, ग्यारह सवाल में कहा है कि निम्नलिखित आकृति में क्या कोण एक कोण दो का आसन्न है और कारण भी बताना है आपको। तो आसन्न कोण की परिभाषा क्या होती है कि आसन्न कोण होते हैं सीधे, जैसे ये वाली रेखा बन रही है तो इस पर एक ही रेखा पर बनने वाले इस प्रकार से, जैसे ये कोण ये कोण इसका आसन्न होगा। आसन्न कोण के बारे में आप जानते हैं क्या? अगर नहीं जानते तो आप पुरानी वीडियो जरूर देखें। आसन्न कोण वो होते हैं जिसमें कि एक रेखा उभयनिष्ठ होती है। जैसे अगर मैं इस कोण की इस पे बात करूँ तो ये रेखा उभयनिष्ठ, तो कोण पाँच कोण एक का आसन्न कोण होगा। क्यों? क्योंकि कोण पाँच की बात करें तो जब कोण पाँच की हम बात करेंगे तो उसमें कोण एक की बीच वाली लाइन आती है, ये वाली लाइन पाँच में भी गिनाई जाती है और ये वाली लाइन एक में भी गिनाई जाती है, तो ये आसन्न हो गई, तो इसको बोलेंगे हम आसन्न वाली। तो इसमें क्या आसन्न है क्या? तो इसमें आपको देखेंगे तो पता चलेगा कि ये जेड की आकृति में बन रहा है और जेड की आकृति मैंने बताया कि ये एकांतर कोण है न कि आसन्न कोण है। तो इसमें आप क्या लिखेंगे, लिखेंगे इसमें मैं बोल रहा हूँ आप ध्यान से लिखेंगे कि कोण एक कोण दो का आसन्न कोण नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसकी एक भी रेखा उभयनिष्ठ नहीं है। ठीक है, लिखेंगे कि रेखा कोई भी रेखा उभयनिष्ठ नहीं है। ठीक है, इसका एक कारण बता दिया मैंने, और जबकि आसन्न कोण तो हो ही नहीं सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। बारह सवाल है आपका। बारह सवाल में आपसे कहा गया कि निम्नलिखित में से प्रत्येक जो में कोण है एक्स वाई जेड के आपको मान ज्ञात करने हैं। ठीक है, अब मैंने आपको पिछले वाले सवाल में बताया था कि एक्स की आकृति में बनने पर क्या होते हैं, शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। तो आपको मैं नहीं बताऊं तो आपको पता चल गया हो खुद भी कि कोण एक कोण पचपन दे रखा है तो शीर्षाभिमुख कोण एक्स हो गया, तो एक्स का मान भी क्या हो गया, पचपन हो गया। ठीक है, ये भी पचपन हो गया। ठीक है, आपको ये चीज़ पता चल गई यहाँ से। तो मैं क्या ऐसा कह सकता हूँ कि कोण एक्स का मान पचपन डिग्री है, है ना, है पचपन डिग्री, क्यों? शीर्षाभिमुख कोण होने के कारण। ठीक है, तो ये दोनों बराबर हो गए। अब कोण वाई और जेड दोनों बराबर होंगे, लेकिन कोण का मान अपने को नहीं पता, तो क्या करें अपन, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, कोण का मान ज्ञात करेंगे। कैसे ज्ञात करेंगे वो आप ध्यान से देखेंगे। तो आपको पता है एक चीज़ मैंने अभी बताया आपको, और नहीं बता नहीं बताया तो आप अभी सुन लीजिए कि ये पचपन डिग्री है। ठीक है, तो ये पचपन डिग्री होने से ये एक ही रेखा पर कोण बन रहे हैं और ये उभयनिष्ठ आ रही बीच में, तो आसन्न कोण बराबर होते हैं। या इस तरह आपको नहीं पता तो इस तरह पता है कि एक सरल रेखा बन रही है और सरल रेखा पर जो बनते हैं कोण वो एक सौ अस्सी डिग्री होते हैं। जब सरल रेखा पर दो एक सौ अस्सी डिग्री के कोण बनते हैं और एक कोण पचपन डिग्री का है, तो क्या ऐसा नहीं कर सकते अपन एक सौ अस्सी डिग्री में से पचपन को बाकी निकाल लिया जाए? तो एक सौ अस्सी डिग्री में से आप पचपन को बाकी निकालोगे तो कितना आएगा, दस में से पाँच जाएगा तो पाँच, फिर सात में से पाँच जाएगा तो दो, ठीक है, और एक का एक ही, तो क्या आया एक सौ पच्चीस डिग्री आया यहाँ पर। ठीक है, एक सौ पच्चीस डिग्री लिख देंगे आपकी, इसका मान आया एक सौ पच्चीस डिग्री। समझ में आ गई बात? तो ये तो हो गया आपका पचपन डिग्री, ये तो हो गया पचपन डिग्री और ये हो गया एक सौ पच्चीस डिग्री। अब जेड का मान कैसे आएगा, तो जेड भी आपको पता है एक सौ पच्चीस डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण है और शीर्षाभिमुख कोण आपस में बराबर होते हैं सामने वाले। शीर्षाभिमुख यानी कि मेरे शीर्ष के जो आगे मेरे सामने वाला कोण, ठीक है, यहाँ तक आपको ये बात समझ में आ गई। अब बढ़ते हैं हम आगे, दूसरा सवाल करेंगे इसी का। दूसरे सवाल में पूछा गया है वही एक्स वाई जेड का मान। तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए ये बन रही है, ये इस प्रकार से अगर ऐसी होती तो शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते, लेकिन यहाँ पर ऐसी नहीं बन रही है, ठीक है। इस प्रकार की चीज़ें नहीं बन के यहाँ पर ऐसी बन रही है, इस प्रकार की, ठीक है। तो 40 डिग्री कौन होगा, जेड का मान होगा। जेड क्या होगा, 40 डिग्री होगा, ठीक। समझ गए, क्यों समझे आप यहाँ पर, ये शीर्षाभिमुख कोण है, ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई है। अब एक और चीज़ यहाँ पर, ये एक सरल रेखा है और सरल रेखा पर ये 40 डिग्री बन गया जेड वाला कोण, तो ये निकाल पाएंगे, वाई वाला निकाल पाएंगे कैसे, 180 में से 40 निकाल दो, कितना बचता है, 140 बचता है, ठीक है। तो ये 140, 140 क्या है, 140 वाई का मान है, ठीक है। ये याद रखेंगे, 140 वाई का मान है, आप कहीं गलत नहीं कर दो इस चीज़ को, ये वाई का मान है। अब आप एक और चीज़ देखेंगे, आपके पास वाई का मान भी आ गया, ठीक है, और जेड का मान भी आ गया। क्या आप एक्स का मान निकाल पाएंगे? जी बिल्कुल हम निकाल पाएंगे। कैसे निकालेंगे देखना, ध्यान से देखना। ये वाली आकृति आप देख रहे हैं, तो इसमें ये वाला कोण पूरा का पूरा 140 है, तो क्या ये वाला कोण पूरा का पूरा 140 नहीं होगा क्या? बिल्कुल होगा। तो क्या करना है, इसको भी 140 बनाना है। तो कैसे करेंगे, तो 140 बनाने के लिए 25 में ऐसा क्या जोड़े कि 140 बन जाए, तो क्या करना पड़ेगा, 140 में से 25 को घटा लो, तो पता चल जाएगा क्या जोड़ा जाए इसमें, है ना। 140 के अंदर से 25 बाकी निकाल, 10 में से 5 जाएगा तो 5, फिर 3 में से 2 जाएगा तो 1, और ऊपर फिर 1, 115, तो ये बनेगा 115, ठीक है, 115। तो अब आपके सामने सारे कोण आ गए, कौन कौन से आ गए, एक्स का मान क्या आया 115, वाई का मान क्या आया 140, और जेड का मान क्या आया 40 डिग्री। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। आपका तेरहवां सवाल है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला पढ़ेंगे आप कि यदि दो कोण पूरक हैं, है ना, पूरक हैं, तो कोणों की माप क्या होगी। मैंने आपको बताया कि पूरक कोण का योग क्या होता है, हमेशा 90 डिग्री होता है, है ना। मैंने आपको चिल्ला चिल्ला कर इतनी अच्छे से समझाया कि आपको याद हो जाए। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, 90 डिग्री, ठीक है, भूलोगे तो नहीं, ये 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री। दूसरा क्या बताया मैंने, यदि दो कोण संपूरक हैं तो उनका योग क्या होगा, उनका योग होगा 180, है ना, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, ठीक है, समझ गए। मैं आगे बढ़ता हूँ, तीसरा सवाल करता हूँ। तीसरे में कहा गया इसी के कि रेखिक युग्म बनाने वाले दो कोण, है ना, क्या होंगे, संपूरक होंगे। क्यों? क्योंकि वो रेखिक युग्म बनेगा तो 180 डिग्री बना होगा, टोटल जोड़ 180 डिग्री होगा। तो वो यहाँ पर लिख देंगे आप, यहाँ पर भी होगा 180 डिग्री और संपूरक।
180 डिग्री बनेगा। 180 डिग्री भी लिख सकते हो यहाँ पर, और यहाँ पर यूं भी लिख सकते हो कि यह संपूरक होंगे, ठीक है, संपूरक होंगे, इस प्रकार से भी लिख सकते हो आप, ठीक है। चौथा पढ़ते हैं। चौथे में हमसे क्या कहा गया है कि यदि दो आसन्न कोण संपूरक हैं, आसन्न कोण माने पास पास वाले, अगर संपूरक हैं तो वे क्या होंगे, तो वे रेखिक युग्म होंगे, सीधी सी बात है। तो क्या लिखेंगे, रेखिक युग्म होंगे, है ना, लिखेंगे रेखिक युग्म, रेखिक युग्म होंगे। पांचवा पढ़ते हैं कि यदि दो रेखाएं एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, शीर्षाभिमुख कोण हमेशा बराबर होंगे या समान होंगे, तो वो समान होंगे। तो क्या लिखेंगे आप यहाँ पर, समान लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पर, है ना, समान होंगे। शीर्षाभिमुख कोण वैसे भी आमने सामने के समान ही होते हैं। नेक्स्ट इसका सवाल करते हैं आगे वाला। क्या पूछा गया अपने से, पूछा गया है कि यदि दो रेखाएं एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं और यदि शीर्षाभिमुख कोणों का एक युग्म न्यून कोण है तो शीर्षाभिमुख कोणों का दूसरा युग्म क्या होगा। ये सबसे अच्छी बात पूछी इसने। एक चीज़ बता दूं मैं, आप ध्यान देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, ये दोनों अगर न्यून कोण है, न्यून कोण माना 90 डिग्री से कम, तो इसको मैं कर देता हूँ जैसे 50 डिग्री, तो ये भी 50 ही होगा जाहिर है। अब 100 तो ये हो गए, और आपको पता है कि एक बिंदु पर इस प्रकार से बना हुआ है और इस प्रकार से बनने के कारण जो इस एक ही बिंदु पर कोण बनेंगे उनका योग होगा 360 डिग्री। 360 डिग्री है ना, अगर मैं इस बिंदु से यूं घूम के यहाँ आता हूँ तो 360 डिग्री बनता है घड़ी के जैसे। एक चीज़ समझ में आ गई, तो घड़ी की बात कर रहा हूँ मैं उस तरीके से। ये 50 हो गया, 50 हो गया, 100 तो यही हो गया। अब 360 में से 100 तो यही हो गया, तो बचा कितना, 260 बचा, ठीक है, 260 बचा। अब दोनों कितने होंगे, 260 का आधा कर लो तो कितना होगा, 130 होगा, और ये भी 130 होगा। तो इससे एक चीज़ आपको पता चली कि ये क्या होंगे, अधिक कोण बन रहे, क्योंकि 90 डिग्री से ज़्यादा है। तो अधिक कोण होने के कारण आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, इसका आंसर लिखेंगे कि यह होंगे अधिक कोण बनेंगे, क्योंकि एक न्यून कोण बन रहा है तो दूसरा जाहिर है उसको अधिक कोण बनना ही पड़ेगा, ठीक है, तो अधिक कोण बनेंगे। ठीक है, सवाल समझ में आ गया। नेक्स्ट चौदहवां सवाल करते हैं। चौदहवें सवाल में कहा गया है कि आकृति में निम्नलिखित कोणों के युग्मों को नाम दीजिए, नाम देना इनको। अब शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख अधिक कोण, ठीक है, इसका शीर्षाभिमुख अधिक कोण कौन सा होगा, इनमें से आपको बताना है। तो लिखेंगे ए ओ डी, क्या होगा, ए ओ, यहाँ पर ए ओ डी, ये होगा शीर्षाभिमुख भी है। कैसे शीर्षाभिमुख कौन है फिर बता देता हूँ मैं आपको, आप फिर कहेंगे इस प्रकार से ये क्रॉस बन रहा है, ठीक है, तो ये वाला इसका कोण, ये अधिक कोण बनेगा, इधर वाला ऊपर वाला, तो लिखेंगे ए ओ डी, ठीक है। दूसरा लिखेंगे बी ओ सी, कहाँ है बी ओ सी, आप देखेंगे बी ओ सी, तो क्या होगा, ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला, ठीक है।
नेक्स्ट दूसरा करते हैं इसका, आसन्न और पूरक कोण। पूरक कोण है ना, जिन कोणों का योग 90 डिग्री आएगा। लिखेंगे आप ई ओ ए, ई ओ ए ये वाला। दूसरा कोण कौन सा होगा, ए ओ बी, कहाँ है ए ओ बी, ये वाला, ये दोनों, ये दोनों छोटे छोटे वाले कोण, ठीक है। मैं लिख नहीं रहा हूँ, बोल रहा हूँ, आप ध्यान से लिख लेना। तीसरे वाले के बारे में बोल रहा हूँ अब मैं, समान समपूरक कोण, माने कोणों का योग 180 डिग्री होना चाहिए। लिखेंगे ई ओ बी, कहाँ है ई ओ बी, ये वाला पूरा का पूरा कोण, ठीक है, ई ओ बी ऐसे लगाकर कोण। दूसरा लिखेंगे ई ओ डी, ई ओ डी है ना, कोण ई ओ डी, ये दोनों लिख लेंगे। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, अब लिखेंगे असमान संपूरक कोण, पांच चौथा वाला। तो असमान संपूरक कोण कौन से होंगे, चौथा वाले में लिखेंगे ई ओ ए, कोण ई ओ ए, और दूसरा लिखेंगे ई ओ सी, ई ओ सी। अब ई ओ ए कहाँ है, ई ओ ए और ई ओ सी, ये दोनों, ठीक है। नेक्स्ट, आसन्न कोण जो रेखिक युग्म नहीं होते हैं, ठीक है, आसन्न कोण जो रेखिक युग्म नहीं होते हैं, लिखेंगे इसमें ए ओ बी, कहाँ है ए ओ बी, ये वाला। फिर लिखेंगे दूसरा लिखेंगे ए ओ ई, ए ओ ई दूसरा ये। तीसरा लिखेंगे ए ओ ई, ए ओ ई है ना, ये ये हो गया वैसे तो ए ओ ई और ए ओ ई हो गया है। और फिर मैंने कहा ई ओ डी, ई ओ डी है ना, दो बार है ये एक तरीके से, ई ओ डी लिखेंगे ये वाला। फिर लिखेंगे सी ओ डी, ऐसे ज़्यादा ही कुछ हो गया इसमें। दूसरा ये ये लिखेंगे सी ओ डी, ये वाला कोण, ठीक है, लिख लेंगे। ये मैंने आपको अच्छे से समझाया इस भी चीज़ को, आप वीडियो को रोक रोक के आराम से इन कोणों के नाम लिख लेना, ठीक है। बाकी समझा दिया है मैंने और अच्छे से, ताकि आपको समझ में आ जाए। वीडियो कैसी लगी आपको, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइब के पैसे नहीं लगते हैं। और हाँ, आप जिस भी क्लास में हो, वैसे तो आप सातवीं क्लास, आठवीं क्लास, जिस भी क्लास में आपके भाई बहन जो भी हो, उनके लिए हमारी प्लेलिस्ट में सारी जो प्लेलिस्ट में सारी क्लासें हैं वो बिल्कुल आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब आप इतना तो देख ही सकते हो अपनी, अब हमारी मेहनत को देख कर भी, या आपको इतना फ्री कुछ भी नहीं मिलता। वैसे आप ट्यूशन भी जाओगे तो आपको दो तीन हज़ार रुपये देने ही पड़ेंगे, लेकिन यहाँ हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं। तो इसका मतलब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लाइक कर देना है, ठीक है। तो अब मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक आप पढ़ाई करते रहिए। और फर्स्ट पार्ट को देखना तो मैं वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा उसका, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।